नरश्कार आप सभी का स्वागत है लाइव टीवी समाचार में मैं हूँ आपके साथ मन जुरुध्यार बढ़ते हैं आज की मुख्ये खबलों की तरफ ग्राम पंचयत हर्दुखेडी के ग्राम बहलोट में दरोगा जी की कोठी के पीछे पंच मुखी हनुमान मंदिर रास्ते की सडक निर्मार ना होने से गाउं के लोग बेहद ही परिशान है सडक पर घरों का गंदा पानी भरा रहता है क्योंकि पानी निकासी ना होने से इसमें कीचड और दलदल बनी रहती है वहें छेतर में कोविड महमारी का खत्रा बना हुआ है जिससे आसपास छेतर में गंदिगी और मच्छर पनपते रहते है पंच मुखी हनुमान मंदिर पर आने वाले शुराधालों को भी काफी परिशानी होती है क्योंकि उनके पैर कीचर में लबालब हो जाते हैं पास में लगी डीपी से करंट भी सड़क पर पानी भरे होने से कई बार फेल हो जाता है जिससे ग्रामिनों को करंट का डर भी लगने लगा है ग्रामिनों ने सड़क निर्मान के लिए सरपंच से लेकर सचीव तक कई बार गुहार लगाई है लेकिन इनकी गुहार पर आज तक कोई भी सुनवाई नहीं की गई है मुकेश चत्रुवेदी की रिपोर्ट का रस्त तक बह्लार पंचायत अंतरगत ये बस्ती है इस ये इस बस्ती के लोग काफी परिशान है इस बस्ती में रोग की कोटी के पीछे वारी गली जो पंचुपी अंद == जी के घरों के है गरों के जो पानी आ रहा है उससे वह दल न जाल मच्चा हुगा है और इस दूसीद पानी के वहे से मन्र जाने वाले से डालू भी उस गंडी के मैं समझ आते हैं और यह इस गली से ac में जो चोच छोटे बच्रेते सकूल घाने वाले वो भी कर रहे हैं और जो डीपी है डीपी का पानी भी में करेंट उतर कभी कभी उतर जाता है इससे भी लोग को बैबना रहता है